नमस्कार दोस्तों, GKArjunsir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है मिशन UPTGT इतिहास भाग 36 में, और चैप्टर है वैदिक सभ्यता 3। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। हाँ, अगर आप लोगों को इस वीडियो का पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, वहाँ से जाकर इसे डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। हाँ, अगर आप लोगों को इससे अगले जो 35 भाग है उसका वीडियो देखना है तो हमारे चैनल पर प्लेलिस्ट बना हुआ है जिसका नाम है UPTGT इतिहास के नाम से, तो वहाँ पर जाकर इसके जो अगले 35 भाग है उसको आप देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 है इसमें, निम्नलिखित विदुषी स्त्रियों में किसका उल्लेख ऋग्वेद में मिलता है? तो विदेशी स्त्रियों में जो है किसका उल्लेख ऋग्वेद में मिलता है? तो इसमें मिलता है अपाला का। आंसर हो जाएगा बी, अपाला का। तो ऋग्वेद में जो है अपाला का उल्लेख किया गया है और इन विदेशी स्त्रियों को ऋषि भी कहा गया है। तो ऋग्वेद में अपाला का मिला है उल्लेख। क्वेश्चन नंबर 2 है, ऋग्वेद के किस देवता को असुर उपाधि दी गई थी? किस देवता को जो है असुर उपाधि दी गई थी? तो वो देवता थे जिनका नाम था वरुण। आंसर हो जाएगा बी, वरुण। वरुण को जो है असुर की उपाधि दी गई थी। क्वेश्चन नंबर 3 है, निम्नलिखित में से कौन पूर्व वैदिक काल में विनिमय का लोकप्रिय माध्यम था? पूर्व वैदिक काल में विनिमय का लोकप्रिय माध्यम था, तो विनिमय का माध्यम था गाय। आंसर हो जाएगा डी, गाय। क्वेश्चन नंबर 4 है, वैदिक यज्ञ परंपरा में होता का संबंध था। तो वैदिक यज्ञ परंपरा में होता, होता किससे संबंधित था? तो ये था ऋग्वेद से। आंसर हो जाएगा ए, ऋग्वेद से। ऋग्वेद हालांकि सबसे प्राचीन ग्रंथ है। क्वेश्चन नंबर 5 है, चार वर्णों का उल्लेख ऋग्वेद के किस मंडल में मिलता है? तो चार वर्णों का उल्लेख जो है ऋग्वेद के किस मंडल में मिलता है? तो ये मिलता है मंडल दसवां में। आंसर हो जाएगा डी, दसवें मंडल में जो है चारों वर्णों का उल्लेख मिलता है। अब चार वर्ण कौन थे इसमें? तो क्षत्रिय, सॉरी ब्राह्मण, उसके बाद क्षत्रिय, फिर वैश्य और शूद्र। तो ऋग्वेद के दसवें मंडल में इन चार वर्णों का उल्लेख मिलता है। क्वेश्चन नंबर छह है, सबसे पहले चार आश्रमों का वर्णन आया है, वह उपनिषद है। तो चार आश्रमों का वर्णन आया, किस उपनिषद में चारों आश्रमों का वर्णन किया गया है? तो ये है जबालो उपनिषद में। आंसर होगा डी, जबालो उपनिषद में। अब ये चार आश्रम कौन थे जबाला उपनिषद में? तो ये थे पहला ब्रह्मचर्य, दूसरा गृहस्थ, तीसरा वानप्रस्थ और चौथा संन्यास। सभी का 25-25 साल तक एज बांटा गया था। क्वेश्चन नंबर सात है, पूर्व वैदिक आर्यों का मुख्य व्यवसाय था। तो पूर्व आर्य, पूर्व वैदिक आर्यों का मुख्य व्यवसाय था पशुपालन। आंसर हो जाएगा डी, पशुपालन। क्वेश्चन नंबर आठ है, ऋग्वेद काल में निष्क अलंकरण था। तो ऋग्वेद काल में निष्क जो है अलंकरण था किसका? तो ये था गले का। आंसर हो जाएगा डी, गले का। तो ऋग्वैदिक काल में निष्क जो है गले का अलंकरण था। क्वेश्चन नंबर नौ है, उत्तर वैदिक काल में पंचाल का प्रसिद्ध दार्शनिक शासक था। तो उत्तर वैदिक काल में जो है पंचाल का प्रसिद्ध दार्शनिक शासक कौन था? तो पंचाल का प्रसिद्ध दार्शनिक शासक था प्रवाहण जबाली। आंसर हो जाएगा डी, प्रवाहण जबाली। तो ये पंचाल के जो है प्रसिद्ध दार्शनिक शासक थे जिनका नाम था प्रवाहल जबाली। क्वेश्चन नंबर दस है, गायत्री मंत्र संबोधित है। तो गायत्री मंत्र किसको संबोधित है? तो गायत्री मंत्र जो है सविता को संबोधित है। यानी ये जो है ऋग्वेद के जो है तीसरा मंडल है, उसमें गायत्री मंत्र का उल्लेख देखने को मिलता है और इसके रचयिता थे विश्वामित्र। यह सविता को समर्पित है। सविता मीन्स इनको जो है सूर्य देवता के नाम से भी जाना जाता था। सविता या सूर्य देवता को समर्पित है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, शतपथ ब्राह्मण का संबंध किस वेद से है? तो शतपथ ब्राह्मण का संबंध किस वेद से है? तो ये है यजुर्वेद से। आंसर होगा सी, यजुर्वेद से। क्वेश्चन नंबर बारह है, सभा और समिति को प्रजापति की दो पुत्रियाँ कहा गया है। तो किस वेद में कहा गया ये सभा और समिति को प्रजापति की दो पुत्रियाँ? तो ये कहा गया है अथर्ववेद में। आंसर हो जाएगा डी, अथर्ववेद में। क्वेश्चन नंबर तेरह है, ऋग्वैदिक आर्यों की भाषा क्या थी?
तो ऋग्वैदिक आर्यों की भाषा क्या थी? तो ऋग्वैदिक आर्यों की भाषा थी संस्कृत। आंसर होगा सी, संस्कृत। यानी ऋग्वैदिक आर्यों की भाषा संस्कृत थी और वेद संस्कृत भाषा में ही लिखा गया है। क्वेश्चन नंबर चौदह है, भारत में आगमन के बाद आर्यों ने सर्वप्रथम अपना निवास स्थान कहाँ बनाया? तो भारत में आगमन के बाद आर्यों ने सर्वप्रथम अपना निवास स्थान कहाँ बनाया था? तो ये बनाए थे सप्त सैंधव प्रदेश में। आंसर हो जाएगा डी, सप्त सैंधव प्रदेश में। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, निम्नलिखित में से किस वेद में आहुति या बलिदान संबंधी सूत्र समाहित है? तो किस वेद में जो है आहुति या बलिदान संबंधी सूत्र समाहित है? तो ये समाहित है यजुर्वेद में। आंसर हो जाएगा डी, यजुर्वेद में। क्वेश्चन नंबर सोलह है, ऋग्वेद में कौन से वैदिक देवता सहस्त्र स्तंभों वाले भवन में निवास करते हुए वर्णित है? तो ऋग्वेद में कौन से वैदिक देवता जो है सहस्त्र स्तंभों वाले भवन में निवास करते हुए वर्णित है? तो इस देवता का नाम पूछ रहा है, तो ये देवता थे जिनका नाम था मित्र व वरुण। आंसर होगा डी, मित्र व वरुण। तो वरुण का जो है ऋग्वैदिक देवताओं में तीसरा स्थान था इनका। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, किस वेद में दवाओं का विवरण मिलता है? तो किस वेद में दवाओं का विवरण मिलता है? तो ये मिलता है अथर्ववेद में। आंसर हो जाएगा डी, अथर्ववेद में। तो अथर्ववेद में दवाओं का वर्णन मिलता है, यानी आयुर्वेदिक का भी उल्लेख किया गया अथर्ववेद में ही। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह है, छांदोग्य उपनिषद का संबंध किस वेद संहिता से है? तो छांदोग्य उपनिषद का संबंध जो है किस वेद संहिता से है? तो ये है साम वेद से। आंसर हो जाएगा सी, साम वेद से। छांदोग्य उपनिषद का संबंध किस वेद संहिता से है? तो ये है साम वेद से। यानी साम वेद में जो है दो उपनिषद आते हैं, एक छांदोग्य और एक जैमिनीय। तो छांदोग्य उपनिषद जो है इसमें सबसे प्राचीन है और प्राचीन उपनिषद माना जाता है, और देवकी पुत्र कृष्ण का सर्वप्रथम उल्लेख जो है इसी छांदोग्य उपनिषद में ही मिलता है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, उपनिषदों का प्रतिपाद विषय रहा है। तो उपनिषदों का प्रतिपाद विषय रहा है, क्या रहा है? तो ये था दार्शनिक विवेचन। आंसर हो जाएगा डी, दार्शनिक विवेचन।
क्वेश्चन नंबर बीस है, निम्नलिखित में से कौन प्रस्थान त्रयी में सम्मिलित नहीं है? तो कौन इनमें से जो है प्रस्थान त्रयी में सम्मिलित नहीं है? तो वह है, आंसर होगा इसका बी भागवत। क्या आंसर होगा? बी भागवत। यानी वेदांत के देखा जाए तो तीन स्तंभ माने जाते हैं, एक उपनिषद है और भागवत गीता और तीसरा ब्रह्मसूत्र। तो इन तीनों को जो है प्रस्थान त्रयी यानी भगवत गीता, उपनिषद, ब्रह्मसूत्र को प्रस्थान प्रस्थान त्रयी कहा जाता है। जबकि इसमें उपनिषद श्रुति प्रस्थान, गीता को स्मृति प्रस्थान और ब्रह्मसूत्र को जो है न्याय प्रस्थान कहते हैं। अतः इसमें जो है प्रस्थान त्रयी नहीं पूछा है तो ये भागवत जो है प्रस्थान त्रयी नहीं है। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, ऋग्वेद के किस मंडल में शूद्र का उल्लेख मिलता है? तो ऋग्वेद में किस मंडल में शूद्र का उल्लेख मिलता है? तो वो मंडल है दसवां मंडल। आंसर हो जाएगा डी, दसवां मंडल। अभी एक क्वेश्चन इसी में आया था, दसवें मंडल में ऋग्वेद के जो है चार वर्णों का उल्लेख है, जिसमें अंतिम था शूद्र, पहला था ब्राह्मण, दूसरा क्षत्रिय, तीसरा वैश्य और चौथा शूद्र। तो मंडल दसवां मंडल में। क्वेश्चन नंबर बाईस है, राजा की उत्पत्ति के विषय में सर्वप्रथम उल्लेख किस ग्रंथ में मिलता है? तो राजा की उत्पत्ति के विषय में सर्वप्रथम उल्लेख किस ग्रंथ में मिलता है? तो ये मिलता है ऐतरेय ब्राह्मण में। आंसर हो जाएगा डी, ऐतरेय ब्राह्मण में। तो ऐतरेय ब्राह्मण में जो है राजा की उत्पत्ति के विषय में सर्वप्रथम उल्लेख मिलता है, ग्रंथ है ऐतरेय ब्राह्मण। क्वेश्चन नंबर तेईस है, निम्नलिखित में से कौन उपनिषदों में उल्लेखित कैकेय जनपद का एक दार्शनिक राजा था? तो कैकेय जनपद का एक दार्शनिक राजा था, क्या नाम था उसका? तो इसका नाम था अश्वपति। आंसर हो जाएगा डी, अश्वपति। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, उत्तर वैदिक काल में रत्निन की संख्या कितनी थी? तो उत्तर वैदिक काल में जो है रत्निन की संख्या कितनी थी? तो इनकी संख्या थी बारह, यानी राजा सहित बारह इनकी संख्या थी रत्निन की उत्तर वैदिक काल में। इसका उल्लेख जो है शतपथ ब्राह्मण में किया गया है, जो बारह रत्नियों का उल्लेख किया गया है इसमें। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है और अंतिम क्वेश्चन है आज के लिए, निम्नलिखित में से कौन पूर्व वैदिक युग का प्रमुख खाद्यान्न था? तो कौन जो है पूर्व वैदिक युग का प्रमुख खाद्यान्न था? तो ये था गेहूं और सारी गेहूं नहीं, इसमें जो है प्रमुख खाद्यान्न पूछा है पूर्व वैदिक युग का, तो ये था जौ। आंसर हो जाएगा बी जौ। पूर्व वैदिक यानी कि ऋग्वेद का पूछ रहा है, तो ऋग्वेद में जो है अनाज यौ, इसका नाम आता है यौ, या इसको भी जौ के नाम से जाना जाता है। तो इसका उल्लेख है जो ऋग्वैदिक काल में पूछ रहा है, तो जौ या यौ। तो ये थे क्वेश्चन आज के लिए। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के यहाँ अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।